Morning class second. Open your science book and open page number 87. तो बच्चा पेज नंबर 87 में आपका चैप्टर 15 है SAFETY एंड FIRST Aid, यानी कि सुरक्षा और FIRST Aid यानी कि प्राथमिक उपचार। जब बच्चा आपको सबसे, जब चोट लगती है तो सबसे पहले जो ट्रीटमेंट होता है उसे हम बोलते हैं FIRST Aid। चाहे वो आपके घर में हो या हॉस्पिटल में हो, जो सबसे पहला जो आपका इलाज चलता है उसे हम कहते हैं FIRST Aid। अब इसके बारे में आप पढ़ेंगे। We should keep our self safe. हमको क्या रहना चाहिए? सुरक्षित रखना चाहिए अपने आप को। We should learn to take care of our self and other. हमको सीखना चाहिए कि किस प्रकार से हम खुद को और दूसरों को सुरक्षित रख सकते हैं, किस प्रकार से उनकी देखभाल, अपनी देखभाल और उनकी देखभाल कर सकते हैं। There are SAFETY rules which help us to look after our self and other. यहाँ पे हम कुछ SAFETY रूल्स के बारे में पढ़ेंगे, कुछ नियम के बारे में पढ़ेंगे जिससे हम अपनी देखभाल कर सकते हैं और दूसरों की देखभाल भी कर सकते हैं। We should always obey these SAFETY rules. हमेशा इन SAFETY रूल्स की आज्ञा का पालन करना है, इनको हमने अपने रूल में लाना है। अब क्या है वो देखते हैं। SAFETY रूल्स वाइल वॉकिंग। कौन सा SAFETY रूल्स करना है जब हम क्या करते हैं, घूमते हैं, हमें किस सुरक्षा का पालन करना है। Be careful and learn on the road. Be careful, हमेशा सावधान रहो जब आप क्या कर रहे हो, रोड पे चल रहे हैं। Always on the footpath on the left side on the road. देखो बच्चा, हमेशा कहाँ चलना है, फुटपाथ में। फुटपाथ वो रास्ता होता है जो पैदल जाने का रास्ता होता है, यानी कि बीच रोड में हमको नहीं चलना है और हमेशा रोड के लेफ्ट साइड में चलना है। If there is no footpath walk on the right side on the road. अगर आप कहाँ नहीं चल रहे हो, आपके यहाँ फुटपाथ नहीं है, तो हमेशा राइट साइड में चलिए, रोड की राइट साइड में। So that you may be able to see what is coming at you from in front. तो आपको सामने से क्या आ रहा है उसके बारे में आपको पता चल जाएगा। Never play on the road. Road में हमको नहीं खेलना चाहिए, कभी नहीं खेलना चाहिए रोड में। आप देखेंगे आगे SAFETY rules while crossing the road. हमें क्या SAFETY रूल्स करने चाहिए जो हम रोड को क्रॉस करते हैं। क्रॉस द रोड केयरफुली, हमेशा सावधानी से रोड को क्रॉस करिए। Never run cross the road, watch traffic light. तो जो रोड क्रॉस करते समय कभी भी दौड़ना नहीं चाहिए और किसको देखो, हमेशा ट्रैफिक लाइट को देखो। Cross the road when traffic stops and left light is green for the people on the People on the foot, on foot. देखिए, cross the road when traffic stops. हमेशा रोड को तब क्रॉस करना चाहिए जब ट्रैफिक रुका हो, यानी कि गाड़ी रुक रखी हो। एंड लाइट is green, और लाइट क्या हो रखी है, green, for the people on foot. किसके लिए? जो लोग चल रहे हैं उनके लिए। Always cross the road at the zebra crossing. और जेब्रा क्रॉसिंग, जेब्रा क्रॉसिंग होती है, ट्रैफिक लाइट होती है, ये होती है बड़ी बड़ी सिटियों में। तो हमेशा जेब्रा क्रॉसिंग में आपको रोड क्रॉस करनी चाहिए। If there is no zebra crossing wait until the road is clear. और जहाँ जेब्रा क्रॉसिंग नहीं है, फॉर एग्जांपल हमारे श्रीनगर सिटी में नहीं है, तो हमको तब तक इंतज़ार करना चाहिए जब तक रोड खाली नहीं हो जाती है। जब रोड दोनों साइड से क्लियर होगी उसके बाद हमें रोड को क्रॉस करना है। First look the right then look the left. पहले राइट को देखिए और उसके बाद लेफ्ट, यानी कि दाएं बाएं दोनों साइड में आपको देखना है। Then look at the right again and cross road only if the road is clear. देखो बच्चा, पहले आपको आ, आपने जब रोड क्रॉस करते हैं सबसे पहले राइट को देखिए, ठीक है, राइट को देख लिया आपने, उस, उसके बाद आपने लेफ़्ट को देखना है, फिर लेफ़्ट को देख लिया, फिर दोबारा राइट को देखना है। कभी कभी हम क्या करते हैं, राइट को देखते हैं, लेफ़्ट को देखते हैं और सीधा पार कर लेते हैं, फिर देखते ही नहीं है कि राइट राइट की तरफ से भी गाड़ी आ रही थी। इसलिए एक बार फिर से राइट को देखना है, उसके बाद रोड को क्रॉस करना है जब बिल्कुल रोड खाली होगी। SAFETY rules while riding a bus. देखो जब आप बस में सवारी करते हैं, always stand in queue while waiting for a bus. हमेशा लाइन पे खड़े रह के अपनी बस में चढ़ने का इंतज़ार करना चाहिए। Do not jump into a moving bus. कभी भी चलती बस में कूदना नहीं चाहिए। Wait for it to stop. उसके रुकने का इंतज़ार करना चाहिए। Do not push each other while getting into the bus. जब आप बस में चढ़ते रहते हो तो किसी को किसी के साथ धक्का मुक्की नहीं करना चाहिए, किसी को भी धक्का नहीं देना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, आगे है never try to get off a moving bus, wait for it stop. और चलती गाड़ी में भी आपको कभी भी नहीं बैठना चाहिए, जब गाड़ी चल रही हो उसके रुकने का इंतज़ार करना चाहिए। Do not do not lean out the window of a moving bus. अब देखो जब बस चल रही है तो खिड़की से बिल्कुल झांकना नहीं चाहिए, नीचे को ऐसे लटकना नहीं चाहिए। Do not keep your hand or lean head out to the window of a moving bus. अब अब जो चलती गाड़ी रहती है उसके खिड़की से कभी भी अपने हाथ और अपनी गर्दन को, सिर को बाहर नहीं निकालना चाहिए, ठीक है। Do not travel on the footboard.
Sit quietly inside the moving bus. और जो फुट बोर्ड रहता है वहाँ पे बिल्कुल भी आपको बैठ के नहीं बैठना चाहिए, आपको बिल्कुल अपनी सीट में बैठना चाहिए, बिल्कुल शांति से बस में बैठना चाहिए, बस के अंदर एकदम शांति से बैठना चाहिए। तो आज हम इतना ही करेंगे। SAFETY रूल्स वाइल प्लेइंग, खेलने के नियम, खेलने में क्या SAFETY रूल्स फॉलो करते हैं, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो इतना आप ध्यान से पढ़िए। ओके।